आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question है हमारे पास सिर्फ a x square plus c into y plus d x square plus c dash equal to zero and x is a rational function of y and a c is negative and a c is perfect square then. Clear? आपको यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन देखना है। तो देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ पे आपके पास जो इक्वेशन चल रही है ना, ये इक्वेशन एक्स में Quadratic इक्वेशन है, तो इसको हम पहले अरेंज करते हैं। एक्स स्क्वायर वाली टर्म साथ में लेते हैं, तो देखिए पहले तो आपके पास ए वाई प्लस डी, इसके साथ एक्स स्क्वायर आ रहा है ना, दो टर्म में एक्स स्क्वायर आ रहा है, उनको साथ में लिया। फिर एक्स की सिंगल पावर, तो एक्स की सिंगल पावर किसी भी टर्म में नहीं है। फिर एक्स की जीरो पावर मतलब एक्स जिसमें नहीं है, तो c y plus c dash. ये एक्स में Quadratic इक्वेशन है। एक्स में Quadratic इक्वेशन यहाँ बोला हुआ है एक्स के साथ आपके पास रेशनल फंक्शन, तो एक्स अगर रेशनल फंक्शन है तो इसका मतलब ये जो Quadratic इक्वेशन है इसका जो डिस्क्रिमिनेंट हमारे पास होगा वो कैसा होना चाहिए, वो होना चाहिए हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर। ठीक है, तो डिस्क्रिमिनेंट सॉल्व कर लेते हैं। डिस्क्रिमिनेंट जो है हमारे पास ये होता है b square minus four a c. तो बी जो होता है हमारे पास एक्स की सिंगल पावर का कोफिशिएंट, तो एक्स की सिंगल पावर ये तो हमारे पास है नहीं, मतलब जीरो माइनस, ठीक है, फोर ए क्या होगा जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, मतलब ए वाई प्लस डी, और सी जो है हमारे पास ये c y plus c dash. ठीक है, ये डिस्क्रिमिनेंट हो गया हमारे पास। ये कैसा होना चाहिए, ये होना चाहिए परफेक्ट स्क्वायर। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं हम। देखें यहाँ पर ये d equal to minus four, y square वाले साथ में लेते हैं, तो पहले ए सी वाई स्क्वायर, फिर वाई के सिंगल पावर वालों को साथ में लेते हैं, तो क्या क्या आएगा देख लें आप। एक तो आपके पास आएगा सी डी और एक आएगा आपके पास ए सी डैश, इसके साथ वाई आ रहा है, और फिर बिना वाई मतलब सी डैश डी। ठीक है, इसको और सॉल्व करते हैं हम यहाँ पर। तो ये आपके पास परफेक्ट स्क्वायर बनना चाहिए। इसके लिए आपने क्या किया, इसको और सॉल्व किया आगे। वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट मैं वन बनाता हूँ, तो मैं क्या करता हूँ इसमें एसी से डिवाइड करता हूँ। ठीक है, तो एसी से डिवाइड करने का मतलब एसी कॉमन ले लिया मैंने यहाँ। तो एसी कॉमन लूंगा तो एसी बाहर आ गया, अंदर कितना बचा वाई स्क्वायर प्लस, यहाँ देखो एसी से डिवाइड करोगे तो डी बाई ए, यहाँ एसी से डिवाइड करोगे ए कैंसिल हो जाएगा, तो C dash by A C से डिवाइड करें तो ए कैंसिल हुआ तो सी तो बचेगा ना। ठीक है, आगे चले हम, यहाँ पे तो आपने ए सी से डिवाइड किया तो सी कैंसिल हुआ, यहाँ ए कैंसिल हुआ, क्लियर। और ये लास्ट में सी डैश डी, तो c dash by c dash या सी डैश बाई सी और डी बाई ए, हमने ए सी से डिवाइड किया था तो ये रहा ए सी डिनोमिनेटर में, क्लियर। इसको मैं कैसा नोट कर सकता हूँ और देखें, minus four A C y square plus D A by D A D by A plus c dash by c. तो इसमें भी हमने क्या किया देखें, ये जो आपके पास डी बाई ए के साथ वाई है, है ना, इसको साथ में ले लेते हैं इसके, और सेकंड टर्म ये इसके साथ ले लेंगे, तो ये डी बाई ए वाई कर लेते हैं इसको।
अलग अलग कर लिया हमने, फिर c dash by c y और लास्ट में हमारे पास चल रहा है सी डैश बाई सी के साथ डी बाई ए। क्लियर? ये आपका discriminant minus four A C. First two term देखें, इसमें वाई कॉमन आ रहा है तो y plus d by a बचा। लास्ट टू टर्म में अगर हम बात करें तो c dash by c common, तो वापस हमारे पास y plus d by a बचा। ठीक है, इसमें से अगर हम बात करें तो y plus d by a common आ जाएगा, तो माइनस फोर ए सी आपके पास y plus d by a अगर कॉमन आएगा तो रिमेनिंग पार्ट क्या है, रिमेनिंग पार्ट है y plus c dash by c, यही है, देख लें आप, y plus d by a common आएगा तो ये आपके पास रिमेनिंग पार्ट है। अब देखें यहाँ आपके पास जब बोला हुआ है कि डिस्क्रिमिनेंट कैसा होगा, परफेक्ट स्क्वायर, तो डिस्क्रिमिनेंट के परफेक्ट स्क्वायर होने के लिए क्या होना चाहिए, देखिए सिंपल सी बात है, आपके पास पहली बात तो ये नेगेटिव नहीं होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, क्योंकि स्क्वायर रूट में सॉल्व होता है ना, तो एसी नेगेटिव गिवन है क्वेश्चन में, देख लो एसी कैसा गिवन है, नेगेटिव गिवन है, तो नेगेटिव होगा तो नेगेटिव नेगेटिव तो क्या हो गया, पॉजिटिव, साथ में एसी परफेक्ट स्क्वायर है ही, फोर भी परफेक्ट स्क्वायर है, इसका मतलब ये जो दोनों का मल्टीप्लीकेशन है, ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन भी क्या होगा, परफेक्ट स्क्वायर होगा, और इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन अगर परफेक्ट स्क्वायर होगा तो सिंपल सी बात है डी बाई ए जो है वो इक्वल होना चाहिए किसके, सी डैश बाई सी के, तभी तो ये परफेक्ट स्क्वायर मतलब होल स्क्वायर बनेंगे। ठीक है, तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, अब देखो ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो रेशियो वाली वैल्यू केवल एक में ही गिवन है, है ना, तो डी बाई सी डैश आ रहा है इसमें, हम भी कर सकते हैं कैसा, देखो ये सी को मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ से, या ये सी डैश जो है इसको एल एच एस में लेके आता हूँ तो डी बाई सी डैश, और ए को आर एच एस में लेके जाता हूँ तो ए बाई सी, ये रिजल्ट आ रहा हमारे पास। अब ऑप्शन में देख लो, यही है वो ऑप्शन है ना, ऑप्शन नंबर थर्ड में ए बाई सी के साथ D by C dash, clear, तो option number third is correct option.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।